तो गाइस मैं हूं अंकित और आप देख रहे हैं Wrestling Fans Network. शुरू करते हैं गाइस सबसे पहले अपनी बातों को कल के फ्राइडे नाइट SmackDown से। तो कल का जो SmackDown का एपिसोड है वो एक बार फिर से सोल्ड आउट हो चुका है पूरा। मैं आपको कब से बता रहा हूँ कि बैक टू बैक अभी जितने भी शोज हो रहे हैं डब्ल्यू के वो कंप्लीट सोल्ड आउट हैं, आप देख सकते होगे। Tonight SmackDown live from Memphis Tennessee will mark W W eighth consecutive sell out for TV episodes. अगर थोड़ा डिटेल में मैं आपको बताऊं तो रेसलटिक्स की अपडेट है, यहाँ पे आप देख सकते हो कि जो करंट सेटअप है वो है twelve thousand one hundred twenty two की एंड एक भी अवेलेबल टिकट्स नहीं बचे, यानी कि सारे के सारे टिकट्स बिक चुके हैं। इससे पता चलता है कि करंट मार्केट डिमांड कितनी है WrestleMania के टाइम, स्पेशली रॉक की वजह से, जो कि पिछले दो तीन SmackDown से आ रहे हैं। इस हफ्ते भी आपको देखने को मिलेंगे एंड लाइकली है कि अगले हफ्ते भी देखने को मिले। तो अभी के हिसाब से ये वाला जो SmackDown है स्ट्रीक मेंटेन करने में सक्सेसफुल है। ये आठवां एपिसोड है डब्ल्यू डब्ल्यू का live TV episode, main roster भी कह सकते हो, जो कि sell out है अगेन। एंड इसके आगे जितने भी होंगे रॉ SmackDown, तीन रॉ एंड अभी ये कल का SmackDown अगर छोड़ दें तो दो और SmackDown बचेगा, तो सारे के सारे सोल्ड आउट होने वाले हैं कंप्लीटली। तो अभी के हिसाब से स्ट्रीक कंटिन्यूड है, देखना होगा ये टूटती कहाँ पे है। अगली स्टोरी कवर करते हैं जो कि Cody Rhodes को लेके। तो कल के SmackDown की प्रीव्यू मैंने आपको ऑलरेडी इससे पहले वाले वीडियो में बताई है, तो आपने नहीं देखा तो जाके चेक कर सकते हो, ऊपर आई बटन में आ जाएगी वीडियो, नहीं तो स्क्रॉल कर लेना। कल के SmackDown में रॉक होने वाले हैं, क्या Cody Rhodes भी होंगे? तो देखो भाई Cody Rhodes advertised हैं। एडवर्टाइज होने का मतलब ये नहीं कि वो शो पे होंगे, तो इसकी गारंटी नहीं ले सकते हैं, लेकिन हो सकता है कि वो आ जाए। अगर वो शो पे नहीं होते तो वो डार्क मैच में रसल करेंगे, मे बी किसी एक लोकल सुपरस्टार के अगेंस्ट जो कि एक्टिव सुपरस्टार है करंट। तो हो सकता है कि नॉर्मल किसी मैच में या तो वो डार्क मैच में रसल करे ऑफ एयर में, और नहीं तो शो के अंदर अगर आना होगा तो अच्छा होगा, बेटर होगा, because अभी WrestleMania के टाइम में ये चीज़ें होती है तो भाई बेटर लगता है, हाइप अच्छी बिल्ड होती है। तो Cody Rhodes advertised हैं, लेकिन अब मुझे ये नहीं पता कि किस चीज़ के लिए एडवर्टाइज्ड हैं, वो अपीयर होंगे या फिर नहीं होंगे शो में, या फिर ऑफ एयर में आएंगे। तो अभी के हिसाब से कोडी कंफर्म है शो के लिए, लेकिन किस कैपेसिटी में होंगे वो नहीं पता। लेकिन अगर आ जाते तो बहुत अच्छी बात है, because शोज भाई सोल्ड आउट जा रहे हैं, दस बारह हज़ार अगर लोग आ रहे हैं, पेपर व्यू वाली अटेंडेंस है तो डिजर्व भी करता है भाई कि अटेंडेंस वहाँ का जो है, क्राउड वहाँ का जो है Cody Rhodes को रिसीव करे। तो अभी के हिसाब से Cody Rhodes advertised है, अभी देखना होगा आते हैं या फिर नहीं। आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं अगली स्टोरी के बारे में जो कि Logan Paul के WrestleMania मैच को लेकर। तो अभी काफ़ी कंफ्यूजन है कि Logan Paul किसको फेस करेंगे WrestleMania के अंदर। वैसे तो आइडिया है, लेकिन कंफ्यूजन है कि क्या मैच ट्रिपल थ्रेट होगा या फिर मल्टी पर्सन मैच होगा या सिंगल्स मैच होगा। लेकिन अभी रिपोर्ट का कहना है कि डब्ल्यू डब्ल्यू सिंगल्स मैच की तरफ ही आगे बढ़ रही है। The Wrestling Observer is still reporting that Logan Paul versus Randy Orton is planned for WrestleMania. ये रेसलिंग ऑब्जर्वर न्यूज़ लेटर के अंदर चीज़ बताई गई है, लेकिन काफ़ी सारे लोगों को लगता है कि केविन ओवेंस ऐड होंगे। एंड ये चीज़ मैंने एलिमिनेशन चेंबर के टाइम ही आपको बताई थी कि जिस तरीके से चीज़ें आगे बढ़ रही है वो देख के लगता है कि केविन ओवेंस भी ऐड होंगे इक्वेशन में, नहीं होंगे तो थोड़ा सा बेवकूफ़ियत लगेगा कि भाई फिर इतना बिल्ड क्यों करा, एंड स्पेशली WrestleMania में अगर ड्रॉप करना है तो। Also Sami Zayn last year थे WrestleMania नाइट वन के मेन इवेंट में, सेमी जेन ने फेस करा था टाइटल के लिए ऊसोस को, केविन ओवेंस भी थे उसमें। एंड अभी इस साल सेमी जेन इंटर कॉन्टिनेंटल टाइटल मैच में होने वाले हैं। तो केविन ओवंस भी डिजर्व करते हैं, तो केविन ओवंस हो सकता है कि आपको मैच में ऐड होते हुए दिखे, लेकिन रेसलिंग ऑब्जर्वर का कहना है कि अभी के हिसाब से Logan Paul versus Randy Orton ही प्लान्ड एक सिंगल्स मैच, लेकिन ये चेंज हो सकता है पक्का। अगली स्टोरी कवर करते हैं जो कि WrestleMania 40 के स्टेज वगैरह को लेके। अब जो सेटअप होता है वो आपको मालूम है कि बहुत स्पेशल होता है WrestleMania का, काफ़ी अलग होता है, इसीलिए उसको ग्रैंड स्टेज कहा जाता है एंड उसमें फील भी आती है। अभी कुछ है अपडेट स्टेज वगैरह को लेके, एग्जैक्ट एंट्रेंस की नहीं बात हो रही है यहाँ पे, रिंग के ऊपर की ट्रॉन की बात कर रहा हूँ मैं। आप देख सकते हो कि ट्वीट यहाँ पे, there are rumours circulating that WWE is looking to create a giant bell over the ring for the WrestleMania 40 stage. The last time they did something like this was when they constructed a giant ring over the actual ring in Orlando for WrestleMania 33। तो WrestleMania 33 में आखिरी बार हमें एक मेगाट्रॉन देखने को मिला था, अच्छा वाला, एंड उसका तो स्टेज भी आपको मालूम है भाई कैसा था। तो उसमें एक प्रॉपर पूरा रिंग बना दिया था इन लोगों ने, बहुत लंबा चौड़ा, बहुत बहुत वो था भाई, बड़ा था, जायंट था। तो अभी इस साल कहा जा रहा है, बहुत सारे लोगों का मानना है, मैं कल से देख रहा हूँ तो मुझे लगा कवर करते हैं आपसे पूछते हैं कि आप लोग चाहते हो कि इस बार रिंग के ऊपर वो जो स्ट्रक्चर बनाते हैं, क्या वो स्ट्रक्चर बेल का होना चाहिए? बिकॉज ये जो स्टेडियम है लिंकन फाइनेंशियल फील्ड है, अगर मैं गलत नहीं हूँ तो ये काफ़ी हद तक WrestleMania 33 के स्टेडियम की तरह ही है, काफ़ी सिमिलर है, मैंने आपको पहले ही बताया। तो स्टेज से भी होप्स थोड़ी हाई है एंड ये जो ओवरऑल सेटअप में अगर ये बेल आता है तो आई थिंक ये चार चांद ही लगाएगा एंड बेटर ही होगा। तो अभी के हिसाब से बेल को लेकर रूमर्स है, ये कोई ऑफिशियल न्यूज़ वगैरह नहीं है, लेकिन लोग इसको स्पेकुलेट कर रहे हैं बिकॉज जो स्टेडियम का स्ट्रक्चर है वो काफ़ी सिमिलर है WrestleMania 33 से एंड हम लोगों को मालूम है कि WrestleMania 33 का stage one of the best माना जाता है। लाइक काफ़ी सारे लोग ऐसा बिलीव करते हैं कि डब्ल्यू डब्ल्यू अभी तक खुद को नहीं बीट कर पाई है। कुछ लोग कहते हैं कि WrestleMania 39 का बेटर था, जो कि अच्छा था ऑब्वियसली लास्ट ईयर का, लेकिन मेरे खुद के ओपिनियन के हिसाब से मुझे भी लगता है कि WrestleMania 33 डब्ल्यू डब्ल्यू खुद ही खुद को बीट नहीं कर पा रही। लेकिन क्या ये चीज़ इस साल होगी, क्या ये स्ट्रीक टूटेगी, क्या इस बार खुद को डब्ल्यू डब्ल्यू बीट कर देगी WrestleMania 40 के स्टेज सेटअप स्ट्रक्चर के साथ में, वो देखना होगा। अभी क्वेश्चन आपसे ये है, यस नो में रिप्लाई करना कि क्या आप देखना चाहोगे WrestleMania 40 के सेटअप में एक जायंट बेल रिंग के ऊपर, क्या है आपके थॉट्स, रिएक्शंस, यस नो में कमेंट करके बता सकते हो। अपनी जो नेक्स्ट स्टोरी है वो है Roman Reigns and Cody Rhodes को लेके एंड इनके प्रोमो पैकेज को लेके। बेसिकली SPOILER है ये, मैं आपको बता दूं, ये भी रेसलिंग ऑब्जर्वर में ही रिपोर्ट करा गया है, थोड़ा ध्यान से समझने वाली बात है, मैं आपको पहले पढ़ के बता देता हूँ। There is a script for a Reigns versus Rhodes promotional video to build up WrestleMania which tied Rhodes into Philadelphia with the concept being here in Philadelphia we know the American dream and we know the American nightmare, we know good times and hard times, and that being an underdog is not something to be feared, it's something to be embraced. Uh, one person got a script for a voiceover and noted that Rhodes in the script is going to be pushed as a Philadelphia style Rocky underdog. ये बहुत भाई टेक्निकल चीज़ें बताई है, मैं आपको सिंपली बताता हूँ। यहाँ पे इन्होंने कहा है कि इस पूरे प्रोमो पैकेज के अंदर जो डब्ल्यू डब्ल्यू अभी बिल्ड कर रही है, जो रोमन एंड कोडी के सिंगल्स मैच के लिए जो अभी प्रोमो आपको देखने को मिलेगा WrestleMania के टाइम, ये प्रोमो होने वाला है जहाँ पे कि डब्ल्यू डब्ल्यू दिखाने वाली है Cody Rhodes को अंडरडॉग की तरह पे। वही सिंपथी एंगल स्टोरी हो गई, अमेरिकन नाइटमेयर कह लो, अमेरिकन ड्रीम कह लो, कोडी के फादर को इन्वॉल्व करा जाएगा। तो Cody Rhodes को यहाँ पे कहा जा रहा है फिलाडेल्फिया स्टाइल रॉकी अंडरडॉग, इतना तो नहीं पता क्या है, लेकिन अंडरडॉग वगैरह दिखाया जाएगा इस प्रोमो के अंदर, ये कंफर्म करके बताया गया है। लेकिन काफ़ी सारे लोग इस पर क्वेश्चन कर रहे हैं कि कोडी अंडरडॉग कैसे है, सेथ रॉलिंस के साथ फ्यूड में एक भी मैच नहीं हारे, लेसनर को भी एंड में हरा ही दिया, उसके बाद लेसनर अभी देखने को मिल ही नहीं रहे हैं। तो कोडी अंडरडॉग कैसे हैं, बैक टू बैक दो साल जीते भी रॉयल रंबल, WrestleMania भी मेन इवेंट करेंगे इस बार, तो भाई नाइट वन नाइट टू दोनों मेन इवेंट करेंगे। तो किसी भी तरीके से भाई वो अंडरडॉग तो नहीं है, बिकॉज उसने मैचेस भी बहुत बड़े बड़े सुपरस्टार्स के अगेंस्ट लड़ा है, जीता भी है। लास्ट ईयर भी हारा तो रोमन से वो किस तरीके से हारा हमने देखा। तो सवाल उठा रहे हैं लोग कि अंडरडॉग है कि नहीं है, लेकिन वो मुझे नहीं पता, लेकिन डब्ल्यू डब्ल्यू दिखाना चाह रही है कि हाँ वो अंडरडॉग है एंड यही कुछ आपको प्रोमो पैकेज के अंदर देखने को मिलेगा अभी। तो एक काफ़ी अर्ली SPOILER है। बात कर लेते हैं अपनी नेक्स्ट एंड फाइनल स्टोरी के बारे में, जो कि BROCK LESNAR को लेकर। अभी दो तीन दिन पहले मैंने आपको बहुत अच्छी न्यूज़ दी लेसनर को लेके कि लेसनर आपको वापस आते हुए दिख सकते हैं, बिकॉज डब्ल्यू डब्ल्यू इसको प्लान कर रही है बिहाइंड द सीन्स, इसको लेके जो कोशिश है वो चालू हो चुकी है, लेकिन अभी इसको लेके ही डिसअपॉइंटिंग अपडेट है। एंड ये क्या है कि ये जो अपडेट थी इससे पहले वाली वो फ्रॉडलेंट थी। कमाल की बात है कि सेम सोर्स खुद को ही कह रहा है कि हमने ही फ्रॉड रिपोर्ट करा था। ब्रायन एल्वरेज ने ये वाली चीज़ कही थी रेसलिंग ऑब्जर्वर वाले ने। अभी डेव मेल्ट्जर रेसलिंग ऑब्जर्वर के कहते हैं कि वो जो रिपोर्ट है वो फॉल्स है एंड ये जो कहा गया कि लेसनर बैक स्टेज जो है प्रिपेयर किए जा रहे हैं रिटर्न के लिए, उनको लेकर डिस्कशन से, क्रिएटिव पिचेस है एंड डब्ल्यू डब्ल्यू कोशिश कर रही है कि किसी तरीके से रास्ता निकाला जाए एंड लेसनर को लाया जाए, तो ये फेक अपडेट है, फ्लूक है। पता नहीं भाई इनका क्या चल रहा है, लेकिन अभी के हिसाब से ये खुद के रिपोर्ट को जो कि इनके ही सोर्स ने एक तरीके से दी है उसको ये फ्रॉडलेंट कहते हैं। तो अभी के हिसाब से मान के चलो कि नहीं होने वाला है, बिकॉज वैसे भी रेसलिंग ऑब्जर्वर पे काफ़ी कम ही लोग ट्रस्ट करते हैं। तो मैंने आपको बताया था उस टाइम पे, अब अभी के हिसाब से इसके आगे जो भी प्रोसीडिंग होगी वो भी मैं आपको बताऊंगा। अभी के हिसाब से इनका कहना है कि नहीं होने वाला है, वो रिपोर्ट फेक थी। बाय द वे इस वीडियो के लिए कुछ अपडेट्स थी, आई होप आपको इन्फॉर्मेशन मिली हो। मिले तो वीडियो को लाइक कर देना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना चैनल को। कल मिलेंगे SmackDown के बाद, सुबह साढ़े पाँच में SmackDown आएगा, तो कल मिलेंगे उसके बाद। बाकी लाइक सब्सक्राइब शेयर करें, फॉलो करें इंस्टाग्राम ट्विटर पर लिंक मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन में, ज्वाइन कर लेना व्हाट्सएप चैनल को, उसके भी लिंक है डिस्क्रिप्शन में। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट ऑफर काफ़ी इंटरेस्टिंग वीडियो में।